आप सभी का स्टेडी आएक्यू पीसेस चैनल पर और आज बिहार की न्यूज में एक नई न्यूज है और वो न्यूज आपके प्रिलिम्स के लिए काफे इंपॉर्टन्ट है देखते हैं टॉपिक कहता है कि एश्या की लाजस्ट इथनॉल फैक्टरी बिहार में खुलने माल है तो यह चीज प्रिलिम्स और मेंस के परस्पेक्टिव से कैसे इंपॉर्टन्ट है वो जानते हैं इस वीडियो में अगर आप मुझसे टेलेग्राम पर जुड़ना चाते हैं तो टेलेग्राम चैनल लिंक है लर्न एंड ग्रो विद अभिशेक और इस क्यू आर पोड को अब ही मेरे टेलेगा चैनल पर जोईन हो सकते हैं डिसकेशन ग्रूप भी है डिसकस और इमेल आइडी है अभिशेक.singh at the rate studyiq.com आप यहां पर भी मुझसे कॉन्टाट कर सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम के पारे पर चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं टॉपिक यह कहता इधनॉल होता क्या है और इस purpose से करने से क्या फायदे होने वाले हैं, advantages क्या होने वाले हैं, prelims और mains के perspective से यह topic क्यों important है बिहार के state PCS या अन्ने एकजामों के लिए सभी के लिए. तो देखें जगए कौन सी है, location कौन सी है जहां पर खोल रहा है, location आपके सामने लिखा अगर जिलार डारेटली पूछते हैं तो जमुई जिले में ये खुलने वाली है इतनौल की फैटरी एशिया की सबसे बड़ी होने वाली है ठीक है अब उसके बाद भी जमुई जिले में किस जगे पर होगी वो मिले कि बिहार जारखंड बॉर्डर पर जैसे जमुई आपको जिले में खुलने वाला है ऐसे questions कई बार आप चुके हैं और आने की संभावना आगे के exams में हमेशा रहेगी भी इससान है जमुई जिले की जो बिहार जारखंड सीमा है और गाउं कौन सा है ब्लॉक कौन सा है उसके बारे में भी देख लेते हैं नकसल प्रभाइद चकाई अगलğा की प्रखंड का उरवा भलुए तो यह गाउं है वैसे इतना डीप महीं पूछा जाता है लेकिन अगर हम कभर कर रहे हैं टॉपिक को डीपली कभर करना जरूरी होता है तो हमने देखा जिला कौन सा है हमने देखा गाउं कौन सा है विलिच कौन सा है ठीक है ओर होता क्या है और एफिनॉल यह जरुरत क्यों पड़ी एथिनॉल के जो प्लान 방 रहा है यह बनाने की जरुरत क्या पड़ी उसको समझते हैं कि पेह avdug मोगोिला मैप में आप जानते होंगे की wisya जो है वह कहाँ पड़ेगा इस जगे पर आपको दिखाई दे रहा है इस is जमुई जिला यह बिहार राज है बिहार के 38 टिस्टिट में 38 जिलों मेंगे बिहार का जमुई जिला पड़ता है यह जारकृंड के साथ में बौर्डर बनाता है भिषार्खण्ट आप हमाथete रहे जारकृंड के सात hai ला पर्फ में इसकी सीमा लगती है तो यह मैप में एक map ज़रूर रख लीजएगा, बिहार का political map और बिहार का physical map, जो कि बिहार के exams के त्यारी चेठीर कर रहे हूं के लिए, इंडिया का physical और इंडिया का political साथ में world political and world physical, ये सारे maps आपके पास झे मैं आप तो कम से कम रहने ही चाहिए अगर नहीं है तो एटलेस बुक तो रहने ही चाहिए आगे आते हैं टॉपिक पर बायो मास्क थनॉल यह हमेशा प्रस्ण दिमाग में आता है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है और बायो अगर है तो यह बनाया कैसे जाता है तो इसके लिए ज जन्ने का जो जब रस निकाल लिया जाता है तो उसकी जो खली रहती है उसका जो वेस्ट मटीरल रहता है उसका यूज किया जाता है इतनॉल को बनाने के लिए साथ ही मक्का आपको दिखाई दे रहा है स्टार्च वाला जो भी फसले रहती है उनका यूज किया जासकता है स bio fuel अब इन सारे raw materials को जो हम use करते हैं इंडस्री में जाते हैं plant में ले जाते हैं इ Bernie てनौल जो plant होते हैं वहां पर बनाते हैं उसके बाद बनाने का purpose क्या है क्यू बरा रहे हैं क्योंकि हम इस跑 ब्लेंड कर रही होते हैं जो हमारे इंधन हैं उनके साथ petrol के साथ इसमें, डीजल के साथ में, जो इंधन हम लोग use कर रहे हैं, hydrocarbon के जो इंधन है, जो कि हम लोग कहते हैं कि जिनसे बहुत ज़्यादा धुआँ, बहुत ज़्यादा pollution होता है, उन fuels के साथ में इनको add up किया जता है, जिससे fuels कम use हो, hydrocarbon fuels कम use हो, तो you can see, यहाँ पर plant बना हुआ है, plant से ethanol बन गया, यहाँ पर निकल रहा है, उस ethanol का use किया जाता है, stations में, fuel filling stations में, ठीक है, gas stations में, fuel stations में, जो हम लोग use करते हैं इंधन, उसमें blending करी जाती है, blending कर, मतलब mixture किया जाता है, और हम यह कहसते हैं कि अगर आप mixture करोगे, अगर आप mixture क होगे, मिश्रन बनाओगे, तो मिश्रन बनाने में, जो hydrocarbon fuel है, जैसे petrol है, और diesel होते हैं, तो इनकी मातरा कम use होगी, obviously, क्योंकि उस चीज़ को replace कर दिया है, ethanol ने, which is a biofuel, और यह उतना हम कहसते हैं कि, जो production होता है, वो कम करेगा, ठीक है, production जो हो दाएगा, वो totally कम हो जाए hydrocarbon fuels होते हैं, उनके साथ में, petrol के साथ में, डीजल के साथ में, इनके साथ, तो इसको इस purpose से बनाया भी जाता है, साथी, हमारी जो central government है, central government, you can see, हमारी प्रधान मंतरी, मोधी जी, मोधी जी की तरफ से, सरकार की तरफ से, हमारी जो केंद सरकार है, उसकी तरफ से एक agenda, decide किय गया है, central government का agenda decided है कि, उन्होंने advance का दिया है, एक target को, जो की पहले था 2030, लेकिन बाद में अभी इसको 5 साल और आगे बढ़ा के 2025 कर दिया गया है, सरकार ने पेट्रोल में 20 प्रतिशत इथिनॉल मिश्रन के लक्ष को 5 वर्ष तक 2030 पहले था, 2025 कर दिया है, इसको आगे बढ करने का फैसला लिया है, तो ये बहुत ही एक अच्छा फैसला है, इससे होगा क्या, इससे हम जितने भी पेट्रोल यूज होने वाला है, फ्यूल के तौर पर उसमें हम देख पाएगे कि इथनॉल ब्लेंडिंग हो चुकी है, जिससे कि हम जो मिक्स्चर होता है, वो कम प्र मेंन के पर्सेट्ट्रिवस से, ये चीज से, बहुत इंपोर्टन होती है, मैंने बताया आपको जगह इंपर्टन थी, किस जिले में, जमुई जिले में, लेकिन अब मिंस के पर्सेट्रिय से, ये डेटा काफी इंपर्टन है, You can note down, इस र्रिटा उलसो, कि इथन ओन कर सकते हैं Central Government का यह एक निर्देश है इसको डिसाइड किया गया है इसको फॉलो भी किया जाएगा नेक्स्ट यह तक इस चीज़ को हम यूज कर सकते हैं अपने मेंस एक्जामनेशन में अब एथनॉल ब्लेंडिंग के एड्वांटेज क्या होते हैं इसका बहुत महत्व है हमारे एक तरीके से राजस्त में रिवेन्यू में भी और हमारे जो इंपोर्ट होता है फ्यूल का उसको कम करने में इंपोर्ट करने में जो आयात करने हमें खर्च हम करते हैं वो कम हो जाएगा that's a very big number क्योंकि हमारे भारत देश में जो पेट्रोल है और डीजल होता है है इसको हम आयात करते हैं पेट्रोलियम को हम आयात करते हैं इंपोर्ट करते हैं तो वो जो प्रेशर पड़ता है हमारे सिस्टम पर जो टैक्स होता है वो सब चीजों का वो कम होगा इससे अगर हम ऐसा एक उपाय अपनाते हैं तो इथिनॉल बेंडिनिंग का उपाय अपनाते हैं तो इसमें पहला पॉइंट है प्रोटेक्टिंग एकॉनमिक इंट्रेस्ट ऑफ फार्मर्स बिल्कुल जो उगा रहे हैं रौ मटीर की मैंने बात करी थी गन्ना था मक्का था और जो भी चीजे ऐसी थी जो की अग्रिकल्चरल वेस्ट हो सकता था ठीक है क्रिशी करने में जो की व पैसे भी मिलेंगे उस चीज़ के अगर आप गवर्मेंट को सेल करते हो आके तो उसको इससे फार्मर्स को पैसे भी मिलेंगे ठीक है और रिवार्ड नहीं कह सकते हैं इसको इसको हम कह सकते हैं इसको कुछ पैसे मिलने वाले हैं जैसे वो अग्रिकल्चरल कोई वेस्ट होत है कि भाई अगर फार्मर अपनी फील्ड से इस एग्रिकल्चरल वेस्ट को हटाना ही चाहता है तो आप नहीं देखा होगा कि हटानी के लोग जला देते हैं तो एक यह इंसेंटिव के तौर पर हम इसको हैं कि farmers इसको जलाएं नहीं वो जाके sell कर दे जलाने से क्या होगा pollution होगा we can say, error pollution से क्या हो जाएगा higher pollution इस से क्या हो जाएगा calm will headache why unicorn जलाने से क्या होगा लिए जलेगा और यह sell कर दिया जाएगा apply ton compromise कम होने वाला है तो पहला पॉइंट यहां पर बहुत सारे perspectives को लेके आगे बढ़ता है वो यह कह रहा है कि protecting economic interests of farmers farmers की जो economic interests हैं वो fulfill होंगे उन्हें आये मिलेगी उन्हें आमदनी होगी एक government का central government का और state governments का एक agenda है कि doubling the farmers income जो किसान है उनकी आये को दोगनी करना तो इसमें यह step काम करने वाला है तो you can connect these dots इन dots को connect करना यह आपका काम है मैंने यह सारी चीज़ें आपको mention कर दी है अगर मैं यहाँ पर यह चीज़ लिख देता हूं कि doubling the farmers income तो यह point यह point आप note कर सकते हो mains के लिए तो सारे current affairs इस perspective से ही पढ़ने चाहिए prelims और mains के perspective से कि कहाँ पर क्या चीज़ हम use कर सकते हैं second point क्या है वो है reduced import bill and increasing self-reliance import bill चुकि हम आयात करते हैं petroleum को आयात करते हैं जिसमें कि petrol और इसके बार डीजल बनता है उसके refine करने के बाद में तो अभी क्या हो रहा है अभी हम लोग कम आयात करेंगे because हम अगर अपने ही देश का जो agricultural waste है उससे अगर ethanol बनाएंगे और blending करेंगे 20% blending करेंगे तो total जो fuel की खपत होगी वो import करने वाली वो कम हो जाएगी इस वज़े से हम उसको कम import करेंगे इसका एक आर्थिक महत्व है इसका एक आर्थिक महत्व बहुत जाला आपको देखने में मिलेगा आयात बिलकम होगा और आत्म निर्भाता भी बढ़ेगी क्योंकि fuel हम generate कर रहे है अपने भारत देश में ही generate कर रहे है और आत्म निर्भार भारत की तरफ हम आगे बढ़ते जाएंगे, अग्रसर होते जाएंगे, third point is lowered CO2 emission, definitely, अगर हम इस जो waste था है, agricultural waste था, वो field से अगर हम हटा रहे हैं, और ethanol बना रहे हैं, उसको जला नहीं रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उससे CO2 का emission, carbon dioxide को जो emission है, जो सर्जन है, वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, और सच बातावरण मिलेगा, definitely, यह एक, मतलब जुड़ा हुआ concept है, related concept होता है, कि अगर CO2 उत्सर्जन कम होगा, तो सच बातावरण definitely मिलेगा, और एक और चीज़ है, कि बही, carbon उत्सर्जन भारत देश को कम करना है, इंडिया को क्या बनना है, carbon neutral बनना है, carbon neutral कब तक बनना है, 2070 तक carbon neutral बनना है भारत देश को, तो इस agenda, इस एक जो aim है, इस उत्देश को पूरा करने के लिए, यह कुछ छोटे-छोटे से steps हैं, जो कि इसको achieve करने के लिए काम में आने वाले हैं, पूर्थ पॉइंट क्या है, encouraging ease of doing business through the technology, प्रोध्योगी की के माध्यम से व्यापार करने में आसानी को प्रोधसाहित करना, यह भी एक इसका एक major aim है, तो हमने यह देखा, इस जगे, कि current face एक statement था, कि इथनौल का, एशिया का सबसे बड़ा plant लग रहा है, बिहार के जमुई 2030 से 2025 हो चुका है, अगले साल तक हमें 20% blending करनी है petrol में, और कुछ इसके advantages भी है, ethanol blending करने के इस वज़े से ethanol को बनाया जाएगा, तो यह ओप आप लोगों का यह चीज़ काफी पसंद आई होगी, topic यहीं पे खतम होता है, अब हम बात करते हैं कुछ crash course की, अगर आप foundation, संकल, batch 3 में admission लेना चाते हैं, और आप उत्तरपदेश, बिहार, हर्याना, मद्धपदेश, उडिसा, पंचाब, असाम, वेस्ट बेंग और जमु कश्मीर के state pieces की त्यारी कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, विकर्ज इस टाइम पे चल रही है, 10 साल, 20 साल की sale और इसमें आपको मिलने वाला है, maximum discount के साथ-साथ double validity भी, validity इस course की होगी, 48 months, 48 months, 4 साल की validity रहेगी, पहले 2 साल की थी, अभी 4 साल की हो जाएगी, minimum amount में आपको एक course मिलने वाला है, जब आप AKS live code का use करेंगे, AKS live ये मेरा code है, मेरी mentorship भी आपको इसमें मिलेगी, effectively आपको जो course का amount पढ़ने वाला है, वो पढ़ेगा 10,000 का, 10,000 की amount में आपको ये चीज़ मिलेगी, maximum discount जो है, वो आपको AKS live से ही मिलेगा, ये जो amount मैंने बताया है, ये तभी होगा जब आप AKS live code का use करेंगे, batch कब से start हो रहा है, batch start हो रहा है, 16 सितंबर से, तो जल्दी से जाईए, study IQ की website पर और जा के इस quote को purchase केजी, और प्रेस स्टेट PCS की त्यारी को आगे बढ़ेए, foundation की बात ये हो गई, अब आते हैं हम लोग crash course को के उपर, अगर आप 70th BPSC का crash course देना चाहते हैं, जो कि अभी 2 महिने में होने वाला है, और UP PCS का भी है, और उसको भी purchase का सतने हैं, और पीशा PCS के साथ सा जमुन कश्मी का PCS, इसके लिए भी अगर आप त्यारी करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छा मौका है, मैंने बताया, sale कौन सी है, 10 साल, बेमिसाल sale, क्योंकि 10 साल हो चुके है study IQ को, तो इसके उपलक्ष में study IQ प्रोवाइड कर रहा है, maximum discount के साथ सा double validity, तो इसके लिए भी batch admission, इसका जो admission है, वो close हो रहा है, 15 सितंबर, यानि कल, तो definitely आपको AKS live code का use करके maximum discount पाना है, और effectively आपके पास 170 रुपे मंतली का charges के हिजाब से आप त्यारी कर पाएंगे, इस code को अचीव कर पाएंगे, इसमें test series included है, सब कुछ आपके प्रिलिंस के लि सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को आप लाइक भी करते हैं, टेक केर विपन, जै हिंद, जै भारत